सुपर फोर में इंडिया आई 10 सितंबर को इंडिया और पाकिस्तान में होगी लड़ाई। भारत और नेपाल के बीच में जो मैच था, आज बारिश के कारण जो है मैच को जो है वो छोटा करना पड़ा। सबसे पहले देखते हैं नेपाल। नेपाल ने जो है अपने पचास ओवर नहीं खेल पाई और 230 रन पे जो है वो ऑल आउट हो गई, जिसमें आसिफ ने जो है अट्ठावन रन की पारी खेली और सोमपाल ने अड़तालीस रन की जो है वो पारी खेली। भारत की तरफ से मोहम्मद सिराज ने जो है वो तीन विकेट लिए और तीन विकेट ही जडेजा ने लिए। और जब भारत की बैटिंग आई थी तो भारत ने जो है वो दो ओवर खेल लिए थे और सत्रह रन बना लिए हैं बगैर बगैर कोई विकेट के। लेकिन उसके बाद जो है वो बारिश आई और बारिश नहीं रुकी। फिर जो है ओवर को जो है वो काटना शुरू करा। जब ओवर जो फिर लास्ट जो अपडेट आया दस बज के जो है पच्चीस मिनट पे जो है लास्ट अपडेट आया, उसमें फिर तेईस ओवर में जो है भारत को एक सौ सैंतालीस, एक सौ, एक सौ पैंतालीस रन का सॉरी लक्ष्य मिला था। तो भारत ने जो लक्ष्य है बहुत आसानी से पूरा कर लिया, जिसमें जो है कप्तान रोहित शर्मा ने जो है वो कप्तानी भरी पारी खेली। कप्तान रोहित शर्मा ने कप्तानी पारी खेली, उनसठ गेंदों पर चौहत्तर रन, छः छः चौके और पाँच जो है तूफानी जो है वो छक्के शामिल थे। वहीं उनके जोड़ीदार दो थे शुभमन गिल थे। शुभमन गिल ने भी जो है बखूबी साथ दिया रोहित शर्मा का। उन्होंने सड़सठ रन बनाए बासठ गेंदों में, जिसमें एक छक्का और आठ जो है वो चौके शामिल थे। तो भारत ने जो है सुपर फोर्स में जो है वो क्वालिफाई कर लिया है और अब जो है भारत और पाकिस्तान का मुकाबला जो है वो 10 सितंबर को खेला जाएगा।